नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, एक बार फिर आपका स्वागत है MGCI के यूट्यूब चैनल पर। प्यारे विद्यार्थियों, आज का मेरा ये जो वीडियो है ये PAT 2024 में Chitrakoot की COUNSELLING को लेकर ये वीडियो है। मैं आपको Chitrakoot की COUNSELLING की डिटेल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। PAT में सेकंड राउंड के अलॉटमेंट आए हैं, तभी से कई विद्यार्थी लगातार बोल रहे हैं कि सर Chitrakoot की COUNSELLING कब होगी, कैसे होगी। तो मैं आपको बता दूँ कि Chitrakoot की COUNSELLING में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो रहा है और ऑफ कैंपस COUNSELLING होने वाली है। तो वे समस्त विद्यार्थी जिनका फर्स्ट और सेकंड राउंड में अलॉटमेंट एमपी में नहीं हुआ है, आरबीएस के वीवी, जेएन के वीवी में नहीं हुआ है, वो Chitrakoot की COUNSELLING में भाग ले सकते हैं। इसकी डिटेल इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए लेकर आया हूं, वीडियो के साथ अंत तक जुड़े रहें। प्यारे विद्यार्थियों, ये महात्मा गांधी Chitrakoot ग्रामोदय विश्वविद्यालय के द्वारा जारी नोटिस है। इसमें उन्होंने समस्त अभ्यर्थी जो है अलग-अलग कैटेगरी के जो हैं इन्हें COUNSELLING के लिए आमंत्रित किया है। ये जो COUNSELLING है इसमें क्लियर लिखा हुआ है कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एवं शुल्क का भुगतान कर आपको लॉक करना है। बीएससी ऑनर्स AGRICULTURE के लिए ये COUNSELLING है और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है आप देखेंगे कि 10/10/24 से प्रारंभ हो चुके हैं और 17/10/24 रात 12 बजे तक ये चलने वाले हैं। इसमें आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है, रजिस्ट्रेशन करके रजिस्ट्रेशन फीस जमा करना है। उसके बाद आपको वो अगर सिलेक्शन होता है तो उसकी जानकारी देंगे। उसके बाद आपको जाना रहेगा, शेष शुल्क लेकर विश्वविद्यालय में जाना होगा और वहां जाकर एडमिशन लेना होगा। इसमें फ्री सीट वाले जो विद्यार्थी हैं उनकी COUNSELLING 23/10 को रहेगी, पेमेंट सीट वाले विद्यार्थियों की COUNSELLING होगी 24/10 को। अब किस तरह से COUNSELLING होने वाली है इसका विवरण आपके सामने है। सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं कि ऑनलाइन ऑफ कैंपस COUNSELLING है तो तीन चरण होने वाले हैं। पहला चरण है ऑनलाइन पंजीयन, एमपी ऑनलाइन पर जाकर आपको पंजीयन कराना है। दूसरी प्रोसेस में ऑनलाइन आवंटन एवं दस्तावेजों का सत्यापन COUNSELLING के समय विश्वविद्यालय में, मतलब आपको अलॉटमेंट होने के बाद दस्तावेजों का जो सत्यापन कराना है वो वहीं जाकर कराना होगा। तीसरा, विश्वविद्यालय में उपस्थिति एवं प्रवेश, यहाँ पर आप देखेंगे कि उपस्थिति और प्रवेश आपको लेना रहेगा। अब हम लोग यहाँ पर वन बाई वन स्टेप देखने वाले हैं। COUNSELLING में PAT 2024 के प्राप्तांकों के आधार पर पंजीकृत होने वाले समस्त श्रेणी के अभ्यर्थियों को निम्न 1 से 3 चरण का पालन करना होगा। पहला चरण ऑनलाइन पंजीयन। समस्त श्रेणी के अभ्यर्थियों को COUNSELLING में सम्मिलित होने के लिए ऑनलाइन पंजीयन मतलब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराना होगा। ये जो रजिस्ट्रेशन है ये एमपी ऑनलाइन पोर्टल पर ऑनलाइन पंजीयन आपको अनिवार्य रूप से कराना होगा। पंजीयन हेतु अभ्यर्थी इंटरनेट के माध्यम से महात्मा गांधी Chitrakoot ग्रामोदय विश्वविद्यालय की जो वेबसाइट है W W W dot M G C G V dot M P online dot G O V dot in, इस पर आप पंजीकृत हो सकते हैं, रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इसके बाद सफलतापूर्वक लॉगिन के पश्चात अभ्यर्थी अपने PAT के रोल नंबर तथा जन्म तिथि का उपयोग करके विश्वविद्यालय में पंजीयन करेगा। वेबसाइट पे जाना है, आपको सबसे पहले लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको अपना रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालकर आपको अपना रजिस्ट्रेशन वहां पर कराना है। अब इसके बाद आपको क्या करना होगा, अभ्यर्थियों को शुल्क छह सौ रुपये, महिला अभ्यर्थी और एस टी एस सी के जो अभ्यर्थी है इनको तीन सौ रुपये का ऑनलाइन भुगतान करना होगा, जो कि अप्रतिदेय होगा, नॉन रिफंडेबल है। अभ्यर्थी ऑनलाइन भरा हुआ पंजीयन आवेदन संभाल कर अपने पास रखें। मतलब आपने जो एप्लीकेशन फॉर्म भरा है रजिस्ट्रेशन करते समय उसको अपने पास संभाल के रखना है और ये जो भुगतान किया है इसकी रसीद को भी अपने पास संभाल के रखना है। शुल्क भुगतान के लिए एमपी ऑनलाइन पोर्टल में दिए गए विकल्प का उपयोग किया जा सकता है। वहां पर आप जो विकल्प पूछा गया है उसके हिसाब से भुगतान कर सकते हैं। सेकंड स्टेप में क्या है, ऑनलाइन आवंटन एवं दस्तावेजों का सत्यापन। सभी आवेदकों द्वारा ऑनलाइन पंजीयन के समय प्राप्त किए गए PAT के अंक एवं श्रेणी के आधार पर सफल अभ्यर्थियों की सूची गुणानुक्रम में घोषित की जाएगी और जो विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर प्रदर्शित की जाएगी। मतलब रजिस्ट्रेशन के बाद आप देखेंगे कि जिन विद्यार्थियों का चयन हुआ है उनकी लिस्ट प्राप्तांक कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पर घोषित की जाएगी। तत्पश्चात मूल दस्तावेजों का विश्वविद्यालय में दिए गए तिथि अनुसार फ्री या पेमेंट सीट में प्रवेश हेतु सत्यापन करवाना एवं प्रवेश लेना होगा। आपको फ्री सीट मिली है कि पेमेंट सीट मिली है, उसके हिसाब से आपको दी गई डेट पर जाकर आपको डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करवाना है और साथ ही प्रवेश लेना है। कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, तो PAT 24 की अंकसूची, 10वीं की अंकसूची और प्रमाण पत्र 12वीं की अंकसूची, जाति अगर लागू है तो जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र अगर लागू है तो मध्य प्रदेश का मूल निवासी प्रमाण पत्र, कार्यरत कृषक का प्रमाण पत्र, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी या सैनिक हो तो उसका प्रमाण पत्र, गृह प्रमाण पत्र अगर लागू है तो, ईडब्ल्यूएस का प्रमाण पत्र अगर लागू है तो, पीडब्ल्यूडी अगर लागू हो तो, ऑनलाइन आवेदन का प्रिंटआउट एवं शुल्क भुगतान की पावती, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके लगेंगे पंजीयन कराते समय, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के समय। अब विश्वविद्यालय में उपस्थिति एवं प्रवेश, इसके लिए आपको क्या करना है, तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि अभ्यर्थी प्रवेश लेने हेतु संस्था में COUNSELLING शुल्क भुगतान की पावती तथा अपने समस्त मूल प्रमाण पत्र एवं आवश्यक शुल्क के साथ उपस्थित होंगे।
फ्री सीट में प्रवेश लेने वाले अभ्यर्थियों को आवश्यक शुल्क सत्रह हजार छह सौ पैंतीस एवं पेमेंट सीट में प्रवेश लेने वाले अभ्यर्थियों को सैंतीस हजार तीन सौ पैंतीस रुपये का भुगतान करने के उपरांत ही प्रवेश मान्य होगा। फ्री सीट में प्रवेश पाए एससी एसटी वर्ग के अभ्यर्थियों का शुल्क का भुगतान मध्य प्रदेश शासन के नियम के अनुसार करना होगा, किंतु यदि इस कैटेगरी के अभ्यर्थियों को पेमेंट सीट मिलती है तो उन्हें भी प्रवेश के समय आवश्यक शुल्क सैंतीस हजार तीन सौ पैंतीस रुपये का भुगतान करना पड़ेगा, तभी आपको प्रवेश दिया जाएगा। अभ्यर्थी अपने मूल दस्तावेजों को विश्वविद्यालय में नियत दिनांक पर प्रस्तुत करेगा। उसके उपरांत आवश्यक प्रवेश शुल्क का भुगतान विश्वविद्यालय में करने के बाद शुल्क पावती की एक छायाप्रति संस्था में जमा करेगा तथा एक अपने पास रखेगा। मतलब ये जो शुल्क मैंने बताया है ये एडमिशन के समय आपको लेकर जाना रहेगा, भुगतान करना पड़ेगा। भुगतान की एक रसीद आपको वहां जमा करना है और एक रसीद को अपने पास रखना है। सफल अभ्यर्थियों को पता कब चलेगा कि हमारा सिलेक्शन हुआ कि नहीं हुआ? तो आप देखेंगे जो भी सफल अभ्यर्थी है उनकी एक लिस्ट उन्नीस दस चौबीस को प्रदर्शित की जाएगी और ये वेबसाइट है W W W dot Gramoday Chitrakoot dot A C dot in. इस पर लिस्ट प्रदर्शित की जाएगी। उस लिस्ट में आप अपना नाम देखें। अगर आपका नाम आ रहा है, फ्री सीट पर आ रहा है तो आपको तेईस दस चौबीस को, पेमेंट सीट पर आ रहा है तो चौबीस दस चौबीस को आपको फीस और जो डॉक्यूमेंट्स मैंने बताए हैं वो लेकर यहाँ उपस्थित होना है। आपको अपने व्यय पर जाना है, निर्धारित तिथि पर और निर्धारित समय पर आपको वहाँ उपस्थित होना है। साथ ही आप देखेंगे कि टोटल सीट्स कितनी है, तो यहाँ कैटेगरी वाइज लिखी है, पर मैं आपको बता दूं कि फ्री सीट 80 है और पेमेंट सीट जो है 40 है। टोटल 120 सीट्स जो हैं यहाँ पर बीएससी AGRICULTURE के लिए है। केवल बीएससी AGRICULTURE यहाँ पर होता है, कुल 120 सीट्स है। प्यारे विद्यार्थियों, आप देखेंगे कि MGCI के परिणाम जो आए हैं 2024 में, इन्होंने अपने पुराने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। MGCI के विद्यार्थियों ने इस बार इतना बड़ा जो परचम MGCI का लहरा दिया है कि हम सब के लिए, MGCI परिवार के सभी सदस्यों के लिए बहुत ही गौरव की बात है। ये बात आप देख सकते हैं, अभी तक प्राप्त जानकारी की मैं बात कर रहा हूं। PAT फर्स्ट राउंड में और सेकंड राउंड के अभी अलॉटमेंट आए हैं, हमारे पास अभी भी अलॉटमेंट पहुंच रहे हैं और उसी में आप देखेंगे कि अभी तक 303 से अधिक विद्यार्थी जो है इनके अलॉटमेंट हमारे पास आ चुके हैं, ये चयनित हो चुके हैं। और इस तरह से 2023 में हमने 308 से अधिक विद्यार्थियों की लिस्ट दी थी, तो आप देखेंगे कि यहाँ फर्स्ट और सेकंड राउंड में ही ये रिकॉर्ड लगभग टूट गया है। अभी थर्ड राउंड का अलॉटमेंट आ सकता है और Chitrakoot की पूरी COUNSELLING बची हुई है और जैसे जैसे विद्यार्थियों तक ये बात पहुंचेगी और अलॉटमेंट आएंगे तो आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा परिणाम MGCI का रहा है।
ना केवल PAT, CUET में भी आप देखेंगे तो 2023 में छिहत्तर से अधिक विद्यार्थी चयनित हुए थे और 2024 में अभी तक आप देखेंगे पिचासी से अधिक विद्यार्थियों का चयन हो चुका है। और ये सारी जो लिस्ट है, अभी सारे फाइनल जब परिणाम हो जाएंगे, Chitrakoot की COUNSELLING भी जब हो जाएगी, तो मैं आपको छात्र का नाम, पिता का नाम, कौन से कॉलेज में सिलेक्शन हुआ है, इसकी पूरी लिस्ट डिटेल में लेकर आपके सामने आऊंगा। इसी प्रकार से आप एक चीज और देखेंगे कि MGCI जो है ये सर्वाधिक टॉपर्स के साथ साथ सर्वाधिक चयन देने वाला, चाहे PAT हो, चाहे CUET हो, चाहे BHU हो, चाहे ICAR हो, MGCI जो है नंबर वन संस्थान है, एकमात्र संस्थान है। और इस बात को आप यहां भी देख सकते हैं, जैसे हमने कहा सर्वाधिक टॉपर्स, सर्वाधिक टॉपर्स का अर्थ यह है कि जो टॉप के महाविद्यालय है उसमें संख्या कितनी है। जैसे INDORE AGRICULTURE COLLEGE में तैंतीस छात्र, जबलपुर AGRICULTURE COLLEGE में इकतीस छात्र, आप देखेंगे कि फर्स्ट और सेकंड राउंड में ही हुए। हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं कि टोटल तीन सौ तीन विद्यार्थियों का चयन अलग-अलग महाविद्यालय में हुआ है। इसी प्रकार से ना केवल PAT, CUET में भी आप देखेंगे कि ये जो अति जैन हैं इन्हें हम टॉपर्स की टॉपर कहते हैं, क्योंकि इन्होंने ना केवल मध्य प्रदेश बल्कि मध्य भारत में सर्वोच्च स्कोर देकर हम सबको गौरवान्वित किया है और IARI जैसे सर्वोच्च संस्थान में अपना स्थान बनाया है। इसी प्रकार से आप देखेंगे कि जो भी विद्यार्थी चयनित हुए हैं, चाहे PAT हो चाहे CUET हो, उन सब विद्यार्थियों को MGCI परिवार बहुत बहुत शुभकामनाएं देता है, बहुत बहुत बधाई देता है, उनके उज्जवल भविष्य की कामना करता है। और ऐसे विद्यार्थी जिनका चयन नहीं हो पाया है उन्हें भी निराश नहीं होना है। जल्दी से जल्दी, जैसे PAT में अगर एडमिशन लेना है तो PAT AG one two three group की बैच स्टार्ट हो चुकी है। शीघ्र अतिशीघ्र आकर एडमिशन लें और इस लंबी लिस्ट में अपना नाम जोड़ें और हमें और अपने परिवार को गौरवान्वित महसूस होने का मौका प्रदान करें। कोई नई जानकारी आएगी तो मैं अगला वीडियो लेकर आऊंगा। बहुत बहुत धन्यवाद साथियों।